Hi guys, welcome to current affairs funda. Friends, ये November 1st week current affairs की रिवीजन क्लास है। जो भी एस्पिरेंट्स हमारे डेली करंट अफेयर्स देखते हैं उनके लिए करंट अफेयर्स रिवाइज करने का ये अच्छा सोर्स है, और जिन्होंने अब तक नहीं देखी है वे लोग नवंबर 1st वीक के कंप्लीट करंट अफेयर्स इस वीडियो से कवर कर सकते हैं। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा। चलिए करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की।
Which state has placed a ban on online betting apps like MPL, Paytm First Game and Adda 52? The correct answer is option D. तो MPL, Paytm First Game और अड्डा 52 जैसे ऑनलाइन सट्टेबाजी ऐप्स पर आंध्र प्रदेश राज्य ने प्रतिबंध लगा दिया है। आंध्र प्रदेश राज्य ने आंध्र प्रदेश गेमिंग एक्ट 1974 को अमेंड किया था हाल ही में, जिसके through online gaming, online gambling and online betting इन्हें ऑफेंस करार दिया गया है। हालांकि ड्रीम इलेवन पर बैन नहीं लगाया गया है। आंध्र प्रदेश के सीएम है वाई एस जगनमोहन रेड्डी, यहाँ के गवर्नर हैं विश्वभूषण हरिचंदन और कैपिटल है अमरावती। फ्रेंड्स, यहाँ पर तीन स्टेट कैपिटल बनाने का प्लान है, जिससे रिलेटेड बिल्स को यहाँ के गवर्नर ने मंजूरी दे दी है। तो अब लेजिस्लेटिव कैपिटल अमरावती होगी, एग्जीक्यूटिव कैपिटल होगी वाइजैक और जुडिशियल कैपिटल होगी कुर्नूल। तो इस हिसाब से जो नई कैपिटल होगी वो मानी जाएगी वाइजैक। और फ्रेंड्स, साथ ही में हम देख लेते हैं कि आंध्र प्रदेश राज्य किन किन राज्यों से अपनी लैंड बॉर्डर शेयर करता है। तो तेलंगाना, छत्तीसगढ़, तमिलनाडु, उड़ीसा और कर्नाटका। गुजरात के बाद आंध्र प्रदेश की जो कोस्ट लाइन है ये सबसे लंबी है। 1 अक्टूबर 1953 को लिंग्विस्टिक बेसिस पर बनने वाला पहला राज्य आंध्र प्रदेश ही है। और फ्रेंड्स, आंध्र प्रदेश से जुड़े हुए अगर करंट अफेयर्स की बात करें तो यहाँ के सीएम ने जगनन्ना विद्या कनुका ये स्कीम लॉन्च की है गवर्नमेंट स्कूल्स के स्टूडेंट्स के लिए। साथ ही यहाँ के सीएम ने अम्मा वोडी स्कीम ये भी लॉन्च की थी हाल ही में। According to the Indian Space Research Organisation ISRO, which planet is losing its surface faster than Earth? The correct answer is option A. तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के अनुसार मंगल ग्रह पृथ्वी की तुलना में अपनी सतह को तेजी से खो रहा है। और फ्रेंड्स, मार्स पर नासा का भी एक मिशन है जिसका नाम है मावेन, यानी Mars atmosphere and volatile evolution. तो मार्स का जो अपर एटमॉस्फेयर है वो हीटअप कर रहा है और डस्ट स्टॉर्म के कारण एक्सपेंड कर रहा है। तो मार्स को रेड प्लेनेट या Roman god, Roman god of war भी कहते हैं। और इसके दो मून्स हैं, फोबोस एंड डाइमोस। और यहाँ पर जो भारत का मिशन काम कर रहा है उसका नाम है Mars orbiter mission.
और फ्रेंड्स, अगर इसी से जुड़े कुछ करंट अफेयर की बात करें तो हाल ही में वीनस पर फॉस्फीन गैस पाई गई है, तो जिससे ये अंदाजा लगाया जा रहा है कि यहाँ पर लाइफ होने के चांसेस बन सकते हैं। Who launched a seaplane service between the Statue of Unity and Sabarmati Riverfront in Ahmedabad? The correct answer is option C. तो स्टैचू ऑफ यूनिटी और साबरमती रिवर फ्रंट अहमदाबाद के बीच सी प्लेन सेवा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा शुरू की गई है। यहाँ के सीएम है विजय रूपानी, गवर्नर है आचार्य देवव्रत और कैपिटल है गांधीनगर। गुजरात से जुड़े अगर करंट अफेयर्स की बात करें तो दुनिया का सबसे बड़ा टॉय म्यूजियम गुजरात में बनेगा 1500 करोड़ रुपए की लागत से। साथ ही यहाँ की गवर्नमेंट ने मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना की भी शुरुआत की है और गुजरात ने डिजिटल सेवा सेतु इसको भी लॉन्च किया है। साथ ही वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट सर्विंग वॉरशिप आईएनएस विराट इसको डिसमेंटल करने के लिए, यानी इसके पार्ट्स अलग-अलग करने के लिए अलंग शिपयार्ड लाया गया था। तो याद रखना अलंग ब्रेकिंग शिपयार्ड ये गुजरात में लोकेटेड है। तो ये आपके स्टैटिक जीके में पूछा जा सकता है। As per the World Bank's migration and development brief, what percent fall would be seen in the remittances sent to India in 2020? The correct answer is option B. तो वर्ल्ड बैंक के माइग्रेशन एंड डेवलपमेंट ब्रीफ के अनुसार 2020 में भारत को भेजे गए रेमिटेंस में 9% की गिरावट आएगी। तो ये 9% की गिरावट मतलब 76 बिलियन डॉलर। लेकिन तब भी इंडिया जो है वो टॉप डेस्टिनेशन रहेगा, टॉप डेस्टिनेशन या फिर टॉप 5 कंट्रीज में रहेगा जो कि फॉरेन रेमिटेंस प्राप्त करते हैं। इसके बाद आएगा China, Mexico, Philippines and Egypt. Friends, remittance का मतलब होता है ट्रांसफर ऑफ मनी या फिर फॉरेन वर्कर्स जो पैसा अपनी होम कंट्री में भेजते हैं उसे रेमिटेंस कहते हैं। और फ्रेंड्स, इसमें यह भी बताया गया है कि the amount of money migrant workers send home is projected to decline 14% by 2021। तो फ्रेंड्स, जो प्री कोविड लेवल है यानी कोरोना काल से जो पहले का टाइम है, तो उससे अगर कंपेयर करें तो 14% ही गिरावट आएगी 2021 में, जो फॉरेन वर्कर्स अपना, अ, जो रेमिटेंस सेंड करते हैं उसमें। Vigilance Awareness Week 2020 was observed on which dates? The correct answer is option D. तो सतर्कता जागरूकता सप्ताह 2020 27 अक्टूबर से 2 नवंबर के बीच मनाया गया और इसका थीम रहा है सतर्क भारत समृद्ध भारत, यानी विजिलेंट इंडिया प्रोस्पेरस इंडिया। और फ्रेंड्स, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसे ऑब्जर्व किया गया है सेंट्रल विजिलेंस कमीशन द्वारा। और साथ ही ये भी याद रखना कि national conference on vigilance and anti corruption, तो इसको होस्ट किया था इस बार सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन ने, यानी सीबीआई ने। सीबीआई इसको होस्ट करती है, तो ये दोनों आप याद रखना।
और आपको पता ही होगा सरदार वल्लभ भाई पटेल की जो बर्थ एनिवर्सरी है उसके उपलक्ष्य में ये मनाया जाता है 31 अक्टूबर। Joginder War Memorial has been inaugurated in which state? The correct answer is option D. तो जोगिंदर वॉर मेमोरियल का उद्घाटन अरुणाचल प्रदेश राज्य में किया गया है। फ्रेंड्स, जो सूबेदार जोगिंदर सिंह हैं ये उन्नीस सौ बासठ के इंडिया चाइना वॉर में बहादुरी से लड़े और इसलिए इन्हें परमवीर चक्र से भी सम्मानित किया गया था। और अरुणाचल प्रदेश के सीएम है पेमा खांडू, यहाँ के गवर्नर हैं बी डी मिश्रा और कैपिटल है ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश को land of dawn lit mountains भी कहा जाता है। तो ये आप इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट कर लीजिएगा, स्टैटिक जीके में आपसे पूछा जा सकता है। India's first tyre park will come up in which state? The correct answer is option D. तो भारत का पहला टायर पार्क ये वेस्ट बंगाल राज्य में बनेगा। जैसे कि जो टायर होते हैं तो उनसे जो एक आर्ट वर्क बनाई जाती है, उनको पेंट करके या फिर उनको अलग-अलग तरीके से अरेंज करके, तो इसी तरह का पार्क बनेगा। यहाँ की सीएम है ममता बनर्जी, गवर्नर है जगदीप धनखड़ और कैपिटल है Kolkata. Loans up to what amount are eligible to avail the compound interest waiver scheme? The correct answer is option C. तो चक्रवृद्धि ब्याज माफी योजना का लाभ उठाने के लिए दो करोड़ राशि तक के ऋण पात्र को जो है एलिजिबल है। तो फ्रेंड्स, ये स्कीम लोन मॉरेटोरियम में ब्याज पर ब्याज माफ करने के लिए शुरू की गई है और दो करोड़ तक के कर्ज पर कोरोना महामारी के दौरान ब्याज चुकाने के लिए जो राहत दी गई थी, उस समय अवधि के दौरान चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के अंतर की राशि का भुगतान सरकार करेगी। तो इसमें बैंक पहले कर्जदारों के लोन वाले खाते में राशि जमा करेंगे और इसके बाद केंद्र सरकार उन्हें रीइंबर्समेंट देगी। और यह योजना एक मार्च से इकतीस अगस्त दो हज़ार बीस के बीच स्पेसिफाइड अकाउंट्स के कर्जदारों पर लागू होगी। In its TIARA research report, Indian Institute of Human Brands has named which cricketer as the most respected sports personality? The correct answer is option B. तो अपनी TIARA रिसर्च रिपोर्ट में Indian Institute of Human Brands ने महेंद्र सिंह धोनी को सबसे सम्मानित खेल व्यक्तित्व के रूप में नामित किया है। फ्रेंड्स, पंद्रह अगस्त को एम एस धोनी ने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट ले लिया था और इसी रिपोर्ट में ये कहा गया है कि हार्दिक पांड्या कंट्रोवर्शियल सेलिब्रिटी हैं सबसे ज़्यादा और जो विराट कोहली हैं ये कंट्रोवर्शियल टेलीविजन सेलिब्रिटीज़ हैं और साथ ही ये हाईएस्ट अट्रैक्टिव क्वोशंट है। क्वोशंट मतलब डिग्री, रेट या अमाउंट ऑफ समथिंग। और कोहली एंड अनुष्का शर्मा ये मोस्ट अट्रैक्टिव कपल हैं। आगे बढ़ते हैं। Which among the following has become the first union territory in India to operationalize public financial management system at the district level?
The correct answer is option D. तो निम्नलिखित में से जम्मू एंड कश्मीर जिला स्तर पर सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली यानी पीएफएमएस को संचालित करने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। Friends, public financial management system के थ्रू आप इजीली चेक कर सकते हैं कि आपको जो पेमेंट किसी के द्वारा दी गई है उसका क्या स्टेटस है। जैसे कि सब्सिडीज ट्रांसफ़र की जाती है बैंक अकाउंट में तो वो आप चेक करते हैं, तो उन्हीं सभी सर्विसेज को पीएफएमएस यानी पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम कहा जाता है। Recently which bank has shut down operations in Sri Lanka? The correct answer is option B. तो हाल ही में आईसीआईसीआई बैंक ने श्रीलंका में अपना परिचालन बंद कर दिया है। आईसीआईसीआई बैंक का हेडक्वार्टर्स है मुंबई में और इसके एमडी एंड सीईओ हैं संदीप बख्शी। आईसीआईसीआई बैंक से जुड़े अगर पिछले महीने कुछ करंट अफेयर्स की बात करें तो आईसीआईसीआई बैंक ने इंस्टा फ्लेक्सी कैश इसको भी लॉन्च किया है। तो इंस्टा फ्लेक्सी कैश फैसिलिटी जो है ये ICICI bank salary account customers के लिए है। तो अगर उन्हें इंस्टेंट कोई लोन चाहिए, ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी चाहिए, तो उसके लिए ये लॉन्च किया गया है। साथ ही आईसीआईसीआई बैंक ने आई बॉक्स इसको भी लॉन्च किया है, जो कि एक unique self service delivery facility है इसके कस्टमर्स के लिए। साथ ही आईसीआईसीआई बैंक ने आई स्टार्टअप 2.0 जो कि इंडिया का मोस्ट कॉम्प्रहेंसिव प्रोग्राम है स्टार्टअप्स के लिए, इसको लॉन्च किया है। According to professional network LinkedIn labour market data, which of the following emerged as the fastest growing skill in 2019-2020? तो लिंक्डइन के श्रम बाजार आंकड़ों के अनुसार 2019 और 20 में निम्नलिखित में से कौन सबसे तेजी से बढ़ते कौशल के रूप में उभरा है? तो इसका सही जवाब होगा डी, पाइथन, जो कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। और फ्रेंड्स, इसमें यह भी कहा गया है कि जो जॉब्स हैं, जो कंपटीशन है जॉब्स के लिए, वो 30% हायर रहेगा लास्ट ईयर के मुकाबले। और फ्रेंड्स, इसमें सबसे ज़्यादा जो कौशल उभरा है वो तो है पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, और इसके बाद जो है वो है मशीन लर्निंग, फिर डेटा स्ट्रक्चर्स, फिर digital marketing and then HTML5। Which two-wheeler maker has tied up with Amazon India to sell its range of apparels and accessories online? The correct answer is option C. तो यामाहा मोटर्स, जो कि एक जापानीज टू व्हीलर कंपनी है, इसने अपने सामान ऑनलाइन बेचने के लिए अमेजॉन इंडिया के साथ करार किया है।
Who became the first cricketer to score consecutive centuries in IPL's history? The correct answer is option D. तो आईपीएल के इतिहास में लगातार शतक बनाने वाले पहले क्रिकेटर बने हैं शिखर धवन, जो कि दिल्ली कैपिटल्स के लिए खेलते हैं। तो पहले इन्होंने चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाफ और उसके बाद किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ लगातार दो सेंचुरीज ठोकी हैं। As per an analysis by Association for Democratic Reforms, around what percent of corporate donations to political parties reported from known sources in 2018-19? The correct answer is option D. तो एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स के विश्लेषण के अनुसार 2018-19 में ज्ञात स्रोतों से राजनीतिक दलों को लगभग बयानवे प्रतिशत कॉर्पोरेट दान दिया गया है। फ्रेंड्स, ये पांच पार्टीज जो हैं, BJP, Indian National Congress, NCP, CPM और ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस, तो इन्हें टोटल 2018-19 में 876 करोड़ रुपए की डोनेशन मिली है और जिसमें से कि बयानवे प्रतिशत जो इनको डोनेशन मिली है ये ज्ञात स्रोतों से है, मतलब नॉन सोर्सेस से है। और फ्रेंड्स, इसमें जो टॉप डोनर्स रहे हैं वो है प्रोग्रेसिव इलेक्टोरल ट्रस्ट, फिर प्रूडेंट इलेक्टोरल ट्रस्ट, फिर एबी जनरल इलेक्टोरल ट्रस्ट। तो इसी तरह से लिस्ट है आगे की। और इस चार्ट से आप देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा डोनेशन 2018-19 में बीजेपी को मिली है छह सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए की। उसके बाद आती है इंडियन नेशनल कांग्रेस, फिर तृणमूल कांग्रेस, फिर NCP and then CPM. Recently, the Reserve Bank of India has cancelled the certificate of registration of how many non-banking finance companies, यानी NBFCs? The correct answer is option D. तो भारतीय रिजर्व बैंक ने सात गैर बैंकिंग वित्त कंपनियों के पंजीकरण के प्रमाण पत्र को रद्द कर दिया है। और फ्रेंड्स, इससे पहले मई 2020 में भी चौदह एन बी एफ सीज का जो सर्टिफिकेट है वो आरबीआई द्वारा रद्द कर दिया गया था। तो एनबीएफसी यानी गैर बैंकिंग वित्तीय संस्था उस संस्था को कहते हैं जो कंपनी अधिनियम 1956 के अंतर्गत पंजीकृत होती है और ये डिमांड डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं करते हैं। Who became the first player to have played 200 IPL matches? The correct answer is option A. तो 200 आईपीएल मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं चेन्नई सुपर किंग के कप्तान एम एस धोनी। तो जब इन्होंने राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ मैच खेलने उतरे तब इन्होंने एक कीर्तिमान स्थापित किया।
Birth anniversary of which among the following leaders is observed as National Unity Day, Rashtriya Ekta Diwas on October 31st every year? The correct answer is option A. तो सरदार पटेल की जयंती हर साल 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाई जाती है। और अगर सरदार पटेल जी की बात करें तो इस बार इनकी 145वीं बर्थ एनिवर्सरी मनाई गई है। इन्हें आयरन मैन ऑफ इंडिया भी कहते हैं और ये भारत के पहले होम मिनिस्टर और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर रहे हैं। और फ्रेंड्स, जो ये नेशनल यूनिटी डे है ये सबसे पहले 2014 में मनाया गया था। और स्टैचू ऑफ यूनिटी, जिसमें कि सरदार पटेल की ये स्टैचू है 182 मीटर, और इसको बनाया, इसको जो अनवील्ड किया गया था वो 31 अक्टूबर 2018 को किया गया था। और इन्हें patron saint of India civil servants ये भी कहा जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, आप इन सभी को नोट डाउन कर लीजिएगा। Recently Union Minister Doctor Jitendra Singh inaugurated Mansar Lake development plan in which state और UT? The correct answer is option D. तो हाल ही में केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने जम्मू एंड कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में मानसर झील विकास योजना का उद्घाटन किया है। फ्रेंड्स, डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी ने जम्मू एंड कश्मीर में रिवर देविका के रिजुवेनेशन प्लान की समीक्षा की है और इसी के साथ ही मानसर झील के रिनोवेशन प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया है। जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा। और फ्रेंड्स, डॉक्टर जितेंद्र सिंह के पास कई सारे कार्यभार हैं केंद्र सरकार में। ये minister of state for ministry of development of north eastern region के साथ साथ minister of state for PMO, personnel, public grievances, pensions, department of atomic energy and department of space, इन सभी का कार्यभार देखते हैं। अगर जम्मू एंड कश्मीर से जुड़े पिछले कुछ महीनों के करंट अफेयर्स की बात करें तो डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने नॉर्थ इंडिया का पहला बायोटेक इंडस्ट्रियल पार्क प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया था कठुआ में, जो कि जम्मू में है। साथ ही Jammu and Kashmir first UT है हमारे देश की जहां पर पीएफएमएस इसको डिस्ट्रिक्ट लेवल पर ऑपरेशनलाइज किया गया है। पीएफएमएस का मतलब है पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम। ये हमने फर्स्ट एंड सेकंड नवंबर के करंट अफेयर्स में कवर किया है। साथ ही जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर ने यहाँ पर जो जम्मू एंड कश्मीर के एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस ऑफिसर्स हैं इनके लिए स्पैरो सिस्टम भी लॉन्च किया था। स्पैरो का मतलब है smart performance appraisal report recording online window. और फ्रेंड्स, यहाँ से आप जम्मू एंड कश्मीर के बारे में देख सकते हैं कि इसकी कैपिटल है जम्मू, जो कि विंटर कैपिटल है, और समर कैपिटल है श्रीनगर। और साथ में फ्रेंड्स ये भी याद रखना कि इंग्लिश और उर्दू के अलावा अब केंद्र सरकार ने जम्मू एंड कश्मीर की तीन और ऑफिशियल लैंग्वेजेस बना दी हैं, कश्मीरी, डोगरी और हिंदी। आगे बढ़ते हैं। As part of mission Sagar two, which Indian naval ship delivered food aid to Sudan, South Sudan, Djibouti and Eritrea?
The correct answer is option D. तो मिशन सागर सेकंड के तहत आईएनएस ऐरावत जो ये नौसैनिक जहाज है, इसने सूडान, दक्षिण सूडान, जिबूती और एट्रिया को खाद्य सहायता पहुंचाई है। और फ्रेंड्स, इससे पहले भारत मिशन सागर फर्स्ट भी ऑपरेट कर चुका है, जिसके तहत मालदीव्स, मॉरिशस, सिसेल्स, मेडागास्कर, कोमोरोस यहाँ पर फूड एड और मेडिसिन भिजवाई गई थी। और ये सभी प्रोग्राम चल रहे हैं भारत का जो विजन है सागर, जिसे कि 2015 में अनवेल किया गया था। सागर का मतलब है security and growth for all in the region. Which bank signed a loan agreement amounting to up to 1 million US dollar with the Japan Bank for International Cooperation? The correct answer is option C. तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के लिए जापान बैंक के साथ एक बिलियन अमेरिकी डॉलर तक के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। तो यानी कि चौहत्तर सौ तीन करोड़ रुपए टोटल लोन अमाउंट है जिसके लिए साइन किया गया है। और एसबीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसके चेयरमैन है Dinesh Kumar Khara. Actor Sean Connery who recently passed away was best known for which character? The correct answer is option C. तो अभिनेता शॉन कॉनरी जिनका हाल ही में निधन हो गया है, ये जेम्स बॉन्ड कैरेक्टर के लिए जाने जाते थे। और फ्रेंड्स 1988 में इन्हें ऑस्कर भी मिला था और मूवी का नाम था the Untouchables. Which body approved acquisition of general insurance business of Bharti AXA by ICICI Lombard? The correct answer is option B. तो आईसीआईसीआई लोम्बार्ड द्वारा भारती एक्सा के जनरल इंश्योरेंस बिजनेस के अधिग्रहण को कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया यानी भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग इसने अप्रूव किया है। और फ्रेंड्स जो ये सीसीआई है इसके चेयरमैन है अशोक कुमार गुप्ता। अच्छा, जो ये एक्विजिशन हुआ है ये कंपटीशन एक्ट 2002 के सेक्शन 31 सब सेक्शन 1 इसके अंतर्गत किया गया है। और फ्रेंड्स जो ये कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है इसके उद्देश्य मार्केट में कंपटीशन बनाए रखे, बनाए रहे इसको सुनिश्चित करना है, साथ ही कंज्यूमर्स के हितों की रक्षा करना है और मार्केट की जो स्वतंत्रता है वो बनी रहे। तो इन सभी, ये सभी उद्देश्य कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के हैं। Which edition of the Malabar Naval Exercise commenced off Visakhapatnam in Bay of Bengal? The correct answer is option D. तो विशाखापट्टनम बंगाल की खाड़ी से मालाबार नौसेना अभ्यास का 24वां संस्करण शुरू हुआ है और इसमें जो पार्टिसिपेटिंग नेशंस हैं वो हैं India, US, Japan and Australia. तो फ्रेंड्स उन्नीस सौ बयानवे में मालाबार जो ये सीरीज़ है मैरीटाइम एक्सरसाइज, ये सबसे पहले भारत और यूएस नेवी के बीच हुई। फिर 2015 में इसे जापान ने भी ज्वाइन किया और अब 2020 में ऑस्ट्रेलिया भी इसमें शामिल हो गया है।
Indian Oil Corporation and which among the following institutions signed an MOU for hydrogen generation technology? The correct answer is option D. तो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन और Indian Institute of Science Bengaluru ने हाइड्रोजन जनरेशन टेक्नोलॉजी के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। और फ्रेंड्स, अगर हम आईआईएससी बेंगलुरु से जुड़े हुए करंट अफेयर्स की बात करें तो इसने स्किन स्किन कैंसर को ट्रीट करने के लिए एक नॉन इन्वेजिव बैंडेज, ठीक है, इसको भी डेवलप किया है। साथ ही इसरो और आईआईएससी बेंगलोर ने, इन दोनों ने लूनर सरफेस पर यानी चंद्रमा की सतह पर एक स्पेस ब्रिक बनाने के लिए सस्टेनेबल प्रोसेस भी डेवलप किया है। तो ये सभी पिछले महीने के करंट अफेयर्स हैं, पिछले महीनों के करंट अफेयर्स हैं। यहाँ पर ये केवल आपको रिवीजन के लिए मैं बता रहा हूँ, इनको आप अगर डिटेल में देखना चाहते हैं तो आप सर्च कर सकते हैं, आपको आर्टिकल्स मिल जाएंगे। Which company has planned to make its product packaging 100% plastic free by 2025? The correct answer is option A. तो गूगल ने 2025 तक अपने उत्पाद पैकेजिंग को 100% प्लास्टिक मुक्त बनाने की योजना बनाई है। और फ्रेंड्स, इससे पहले अमेजॉन अपनी सभी पैकेजिंग में सिंगल यूज़ प्लास्टिक को एलिमिनेट कर चुका है, यानी हटा चुका है। सिंगल यूज़ प्लास्टिक का मतलब इस तरह की पैकेजिंग या इस तरह की जो प्लास्टिक होती है जिस जो कि केवल एक ही बार यूज़ हो सकती है। आपने कई बार देखा होगा कि आप अगर अमेजोन से कुछ मंगाते हैं तो अगर आपने कोई क्लॉथ मंगाया है, उससे क्लॉथ्स मंगाए हैं, तो उसमें जो पैकेजिंग होती है वो इस तरह की प्लास्टिक होती है या पन्नी होती है जिसे आप दोबारा यूज़ भी कर सकते हैं। तो वो सिंगल यूज़ नहीं होती है, उसको आप मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं। On the lines of IPL cricket, a unique plastic Premier League tournament was played in which city? The correct answer is option B. तो आईपीएल क्रिकेट की तर्ज पर मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में एक प्लास्टिक प्रीमियर लीग टूर्नामेंट खेला गया है। Grant Robertson has been named as the Deputy Prime Minister of which country? The correct answer is option D. तो ग्रांट रॉबर्टसन को न्यूजीलैंड के उप प्रधानमंत्री के रूप में नामित किया गया है। और फ्रेंड्स, न्यूजीलैंड की कैपिटल है वेलिंगटन और करेंसी है New Zealand dollar. Which state was adjudged the best governed state in the large states category according to the Public Affairs Index 2020?
The correct answer is option A. तो पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2020 के अनुसार केरल राज्य को, जो बड़े राज्यों की श्रेणी है, इसमें सर्वश्रेष्ठ शासित राज्य घोषित किया गया है। और इसके बाद आते हैं तमिलनाडु, फिर आंध्र प्रदेश और फिर कर्नाटका। और जो इस लिस्ट में सबसे लास्ट में है या वर्स्ट स्टेट है वो है उत्तर प्रदेश। और अगर स्मॉलर स्टेट्स कैटेगरी की बात करें तो उसमें सबसे पहले नंबर पर है गोवा, फिर मेघालय, फिर हिमाचल प्रदेश और लास्ट नंबर पर है मणिपुर। अगर यूनियन टेरिटरीज की बात करें तो नंबर वन पर है चंडीगढ़, फिर पुडुचेरी और फिर लक्षद्वीप और लास्ट में है दादर एंड नागर हवेली। फ्रेंड्स, जो ये पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स रिपोर्ट है ये पब्लिक अफेयर्स सेंटर द्वारा रिलीज किया जाता है। ये बेंगलुरु बेस्ड एक नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है और इसके हेड हैं पूर्व इसरो प्रमुख के कस्तूरी रंगन। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के तीन क्राइटेरिया इसमें आधार बनाए जाते हैं, equity, growth and sustainability. Recently orange line metro train was started in which country? The correct answer is option B. तो हाल ही में orange line metro train Pakistan में शुरू की गई है और ये जो है ये पहला ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट है अंडर सीपैक। सीपैक यानी China Pakistan economic corridor. IIT Kanpur and the Archaeological Survey of India have signed an agreement with which country for restoration of monuments? The correct answer is option A. तो आईआईटी कानपुर और भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने स्मारकों की बहाली कह लीजिए या फिर मरम्मत के लिए इटली के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। तो यहाँ पर इटली के दो इंस्टीट्यूट्स हैं, उनके साथ यहाँ पर ये एमओयू साइन किया गया है। इटली की कैपिटल है रोम और करेंसी है euro. Which state government has decided to establish anti-human trafficking police stations in each and every district? Correct answer is option C. तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने प्रत्येक जिले में मानव तस्करी विरोधी पुलिस स्टेशन स्थापित करने का निर्णय लिया है। उत्तर प्रदेश के सीएम हैं योगी आदित्यनाथ, यहाँ की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल जो कि मध्य प्रदेश की भी गवर्नर हैं और कैपिटल है Lucknow. Recently typhoon Goni wreaked havoc in which country? The correct answer is option D. तो हाल ही में जो ये टाइफून गोनी है ये फिलीपींस में आया है और काफ़ी जान और माल की हानि इसने पहुंचाई है। तो फ्रेंड्स, फिलीपींस की कैपिटल है मनीला और करेंसी है फिलिपाइन पेसो और प्रेसिडेंट है यहाँ के रोड्रिगो डुटर्टे। और फ्रेंड्स, फिलीपींस में इसको कहा गया है super typhoon Rolly.
Rosa Elsa Rodriguez has been appointed the first female security minister to tackle drug cartels. तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन की लैंग्वेज में थोड़ा ऐड कर लेना आप। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि किस कंट्री की ये बनाई गई है सुरक्षा मंत्री, तो आंसर होगा ऑप्शन बी। तो जो ये रोजा इल्जा रोड्रिगेज हैं, तो ड्रग कार्टेल से निपटने के लिए ब्राज़ील की, फ्रेंड्स यहाँ पर ये ब्राज़ील नहीं है, ये मैक्सिको है, तो ये जो साइन है ये थोड़ा ऊपर नीचे हो गया है। तो मैक्सिको की पहली महिला सुरक्षा मंत्री इनको बनाया गया है। फ्रेंड्स जो यहाँ पर ड्रग कार्टेल लिखा है इसका मतलब होता है, देखिए कई तरह के ऐसे ग्रुप्स होते हैं ना जो ड्रग्स वगैरह में डील करते हैं या फिर नशीली दवाइयाँ सप्लाई करते हैं, तो इन सभी इसी तरह के ग्रुप से निपटने के लिए इनको पहली महिला सुरक्षा मंत्री बनाया गया है और इनका नाम है रोजा इल्सा रोड्रिगेज। मैक्सिको की कैपिटल है मैक्सिको सिटी और करेंसी है पैसो। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Which state will set up India's first sand dune park? The correct answer is option A. तो भारत का पहला सैंड ड्यून पार्क गोवा राज्य में स्थापित होगा। तो भारत का सैंड ड्यून पार्क गोवा में बनेगा और इसके लिए वर्ल्ड बैंक द्वारा तीन करोड़ रुपए भी स्वीकृत कर दिए गए हैं। ये ड्यून पार्क गोवा के मोरजिम और गलगीबगा बीच पर बनेगा। इस पार्क के थ्रू लोगों को सैंड डून्स के संरक्षण की महत्वता और इसके संरक्षण के बारे में जानकारी दी जाएगी। इको फ्रेंडली मटेरियल्स का यूज करके ब्रिजेस बनाए जाएंगे ताकि लोग इन सैंड डून्स वेजिटेशन से दूर रहें। फ्रेंड्स, सैंड डून विंड द्वारा बनाए गए सैंड डिपॉजिट्स होते हैं। ये रेगिस्तान या बीचेस पर बनते हैं। ये सुनामी और समुद्री तूफान के अगेंस्ट एक शील्ड की तरह काम करते हैं। Next question, Priyanka Radhakrishnan became the first ever Indian origin minister of which country? The correct answer is option D. तो प्रियंका राधाकृष्णन न्यूजीलैंड की पहली भारतीय मूल की मंत्री बनी है और न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर हैं जेसिंडा आर्डन, जो कि हाल ही में अपना सेकंड टर्म शुरू किया है इन्होंने। कैपिटल है वेलिंगटन न्यूजीलैंड की और करेंसी है न्यूजीलैंड डॉलर। और फ्रेंड्स, जो यहाँ की प्राइम मिनिस्टर हैं जेसिंडा आर्डन, इनकी पार्टी है लेबर पार्टी। और अगर न्यूजीलैंड से जुड़े हम हाल ही के करंट अफेयर्स की बात करें तो जेसिंडा आर्डन ने ग्रांट रॉबर्टसन इनको डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बनाया है। साथ ही न्यूजीलैंड में अब दुनिया के सबसे ज़्यादा एलजीबीटी कम्युनिटीज़ के एमपीज हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स। तो टोटल ये ग्यारह हैं अब। Which rapid transit provider company launched North India's first metro station dedicated to the transgender community? The correct answer is option B. तो नोएडा मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने ट्रांसजेंडर समुदाय को समर्पित उत्तर भारत का पहला मेट्रो स्टेशन शुरू किया है। तो फ्रेंड, जो सेक्टर 50 स्टेशन है, नोएडा मेट्रो रेल कॉरपोरेशन इसको ऑपरेट करती है और इसका नाम अब बना दिया गया है pride station.
Which country launched Victoria Falls Stock Exchange to trade solely in foreign currency? The correct answer is option D. तो जिम्बाब्वे ने विदेशी मुद्रा में पूर्ण रूप से व्यापार करने के लिए विक्टोरिया फॉल्स स्टॉक एक्सचेंज शुरू किया है। जिम्बाब्वे के प्रेसिडेंट हैं एमरसन नगांगुआ, कैपिटल है हरारे और करेंसी है जिम्बाब्वियन डॉलर। फ्रेंड्स, जिम्बाब्वे को पहले रोडेशिया कहा जाता था और जिम्बाब्वे जो है ये लिम्पोपो और जैम्बेजी इन रिवर्स के बीच में लोकेटेड है और ये South Africa, Botswana, Zambia and Mozambique इनसे अपनी लैंड बॉर्डर शेयर करता है। विक्टोरिया फॉल्स जैम्बेजी रिवर पर है। Who among the following has been elected the new president of Inter-Parliamentary Union IPU? The correct answer is option D. तो दुआर्टे पाचेको इनको इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन यानी अंतर संसदीय संघ का नया अध्यक्ष चुना गया है। ये पुर्तगाल के एमपी हैं और इनका कार्यकाल रहेगा तीन साल का, 2020 से 2023 तक। और फ्रेंड्स, अगर हम इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन की बात करें तो ये ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन है और 179 पार्लियामेंट्स इसकी मेंबर हैं और इसका स्लोगन है फॉर डेमोक्रेसी फॉर एवरीवन और इसका हेडक्वार्टर्स है Geneva in Switzerland. Recently, Airports Authority of India handed over which airport to the Adani Group on lease for a period of 50 years? The correct answer is option C. तो हाल ही में भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण यानी एएआई ने लखनऊ एयरपोर्ट को 50 वर्षों की अवधि के लिए अडानी समूह को सौंप दिया है। लखनऊ एयरपोर्ट का नाम है Chaudhary Charan Singh international airport. Friends देखिए, 2019 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने छह एयरपोर्ट्स को प्राइवेटाइज किया था और ये थे लखनऊ एयरपोर्ट, अहमदाबाद, जयपुर, बेंगलुरु, तिरुवनंतपुरम और गुवाहाटी। और जब इसका बिडिंग प्रोसेस कंप्लीट हुआ तो अडानी ग्रुप ने इन सभी के राइट्स अपने नाम कर लिए थे। As per the WWF water risk filter, how many Indian cities likely to face acute water risks by 2050? The correct answer is option C. तो WWF water risk filter के अनुसार 2050 तक 30 भारतीय शहरों में गंभीर जल की समस्या होने वाली है। और फ्रेंड्स, इसमें जो सबसे ज़्यादा समस्या रहेगी वो रहेगी जयपुर में, जो कि 45वें स्थान पर है। इसने टॉप 100 सिटीज़ का बताया है तो जयपुर इसमें 45वें नंबर पर है। और सबसे ज़्यादा समस्या पूरे इन 100 सिटीज़ में रहने वाली है तो वो है इजिप्ट की अलेक्जेंड्रिया सिटी, और इसके बाद आती है साउथ सऊदी अरेबिया की मैक्का। और फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ये सिटीज़ दी गई हैं, 30 सिटीज़ यहाँ पर इंडियन 30 सिटीज़ दी गई हैं जिनको इसमें शामिल किया गया है।
Who authored the book titled Till We Win? The correct answer is option D. तो फ्रेंड्स ये टिल वी विन इस शीर्षक वाली पुस्तक को लिखा है एम्स दिल्ली के डायरेक्टर रणदीप गुलेरिया जी ने, साथ ही गगनदीप कांग ने और चंद्रकांत लहरिया ने। Who among the following scientist was honored with Doctor Tulsi Das Chugh Award for the year 2020? The correct answer is option B. तो 2020 के लिए डॉक्टर तुलसीदास चुग पुरस्कार से सम्मानित किए गए हैं सतीश मिश्रा। फ्रेंड्स जो सतीश मिश्रा है ये C S I R C D R I Lucknow में साइंटिस्ट हैं और ये अवार्ड दिया गया है national academy of medical sciences की तरफ से और ये इनको मिला है इनके रिसर्च वर्क के लिए जो कि इन्होंने मलेरिया पैरासाइट की लाइफ साइकिल के लिए किया है। Which agency collaborated with Ministry of Ayush to set up Strategic Policy and Facilitation Bureau S P F B? The correct answer is option B. तो आयुष मंत्रालय ने strategic policy and facilitation bureau स्थापित करने के लिए इन्वेस्ट इंडिया के साथ सहयोग किया है। और फ्रेंड्स जो ये strategic policy and facilitation bureau बनेगी तो इसका काम यही होगा कि इसके थ्रू आयुष सेक्टर को कैसे बढ़ाया जाए, उसकी कैसी तरक्की की जाए, तो इसी बारे में एक पॉलिसी बनेगी। फ्रेंड्स जो आयुष है, आपने सुना होगा ना मिनिस्ट्री ऑफ आयुष, तो आयुष का मतलब होता है Ayurveda, yoga and naturopathy. Y का मतलब है yoga and naturopathy, Unani, Siddha and homeopathy. तो ये सभी इंडियन मेडिसिन सिस्टम है। और फ्रेंड्स ये भी याद रखना कि नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ आयुर्वेदा ये जयपुर में है। आगे बढ़ते हैं। The NASA ISRO synthetic aperture radar NISAR satellite is expected to be launched by which year? The correct answer is option B. तो NASA ISRO synthetic aperture radar NISAR जो ये सैटेलाइट है ये 2022 तक लॉन्च होने की इसकी उम्मीद है। और इस सैटेलाइट के लिए जो एग्रीमेंट साइन हुआ था वो 2014 में हुआ था। फ्रेंड्स ये एक रेडार इमेजिंग सैटेलाइट है जो कि रिमोट सेंसिंग के लिए यूज की जाएगी। अब रिमोट सेंसिंग का मतलब क्या होता है? तो रिमोट सेंसिंग का मतलब होता है कि फिजिकल कॉन्टैक्ट में आए बिना किसी सिस्टम की जानकारी जुटाना। तो इस सैटेलाइट से earthquake, tsunamis, ice sheet collapse, तो इन सभी नेचुरल प्रोसेस के बारे में जानने में सहायता मिलेगी।
Which IIT launched a self-help website Bandhu to assist its student in tough time? The correct answer is option D. तो आईआईटी बॉम्बे ने कठिन समय में अपने छात्रों की सहायता के लिए एक स्वयं सहायता वेबसाइट जिसका नाम बंधु है, इसकी शुरुआत की है। और फ्रेंड्स, इसको इनॉग्रेट किया है Union Minister of State for Education Sanjay Dhotre ने। तो फ्रेंड्स, ये अपने स्टूडेंट्स के लिए क्या है जो कि, अ, किसी मेंटल प्रेशर में आ जाते हैं या फिर किसी और की उन्हें मेंटल तकलीफ है, तो उसके बारे में उन्हें यहाँ से सहायता प्रदान की जाएगी इस वेबसाइट के through. Which state government has withdrawn general consent given to CBI to investigate cases in the state? The correct answer is option C. तो महाराष्ट्र राज्य ने राज्य के मामलों में जांच के लिए सीबीआई को दी गई जो भी जनरल कंसेंट होती है उसको वापस ले लिया है। और फ्रेंड्स, अ, सीबीआई का मतलब तो आपको मालूम होगा, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन। तो महाराष्ट्र ने जो ये कंसेंट अपनी वापस ले ली है तो ये पावर इसको देता है Delhi special police establishment act 1946 की सेक्शन 6। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब अगर सीबीआई को किसी भी मैटर में प्रोब करना है, अ, तो स्टेट गवर्नमेंट की इजाज़त उसमें लेनी पड़ती है। तो अब अगर स्टेट चाहता है सीबीआई से कोई जांच करवाना तब तो ठीक है, लेकिन सीबीआई अपने आप से यहाँ पर जांच नहीं कर पाएगी जब तक कि महाराष्ट्र सरकार स्वीकृति ना दे। और इससे पहले वेस्ट बंगाल और राजस्थान भी इस तरह के स्टेप ले चुके हैं। Which airport in India has become the first to have introduced e-boarding facility for international passengers? The correct answer is option C. तो भारत में राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि हैदराबाद में है, इसने यात्रियों के लिए ई बोर्डिंग सुविधा शुरू की है और ऐसा करने वाला ये पहला एयरपोर्ट बन गया है भारत का। तो फ्रेंड्स, ई बोर्डिंग फैसिलिटी में क्या होगा कि जब, जब भी कोई, अ, पर्सन ऑनलाइन टिकट बुक करेगा तो उसका जो ई बोर्डिंग पास है वो भी उसको साथ ही मिल जाएगा। तो अब उसको क्या करना है, वो एयरपोर्ट जाएगा और वहाँ पर ई बोर्डिंग स्कैनर लगा होगा, तो वहाँ पर उसको उसके सामने दिखाकर वो अपनी एंट्री कर पाएगा। और ये सुविधा दी जा रही है एयर इंडिया और इंडिगो की तरफ से। Luhri stage first hydro electric project recently seen in news is located in which state? The correct answer is option D. हाल ही में चर्चा में रहा Luhri stage first hydro electric project ये हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता वाली cabinet committee on economic affairs ने इस 210 मेगावाट के प्रोजेक्ट के लिए 1810 करोड़ रुपीस अप्रूव किए हैं। ये प्रोजेक्ट सतलुज नदी पर है। हिमाचल प्रदेश के सीएम है जयराम ठाकुर, यहाँ के गवर्नर हैं बंदारू दत्तात्रेय और कैपिटल है शिमला। हिमाचल प्रदेश जिन राज्यों से अपना बॉर्डर शेयर करता है वे हैं जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख जो कि यूनियन टेरिटरी हैं दोनों ही, Punjab, Haryana, Uttarakhand, Uttar Pradesh and Tibet autonomous region in China. अगर हम फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश से जुड़े पिछले कुछ महीने के करंट अफेयर्स की बात करें तो हिमाचल प्रदेश ने पंचवटी योजना लॉन्च की है। साथ ही हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने एक नया प्रोग्राम शुरू किया है जिसका नाम है निगाह टू सेंसिटाइज पीपल। तो सेंसिटाइज का मतलब होता है किसी को किसी समस्या के प्रति अवेयर करना। तो यहाँ पर लोगों को कोविड नाइन्टीन के रिगार्डिंग सेंसिटाइज करने की बात कही गई है। साथ ही हिमाचल प्रदेश सीएम ने मुख्यमंत्री वन बीघा स्कीम इसको भी लॉन्च किया था रूरल इकोनॉमी को स्ट्रेंथन करने के लिए। फ्रेंड्स ये सभी स्कीम्स पिछले कुछ महीनों, अ, महीनों की हैं, तो आप इनको गूगल पर सर्च करके, अ, डिटेल में पढ़ सकते हैं। ये केवल आपके रिवीजन पर्पस के लिए यहाँ पर बताई गई हैं। Recently, General Robert Kibochi was on a visit to India. He is the chief of defense forces of which country? The correct answer is option A. तो हाल ही में जनरल रॉबर्ट किबोची भारत की यात्रा पर थे। ये केन्या देश के रक्षा बलों के प्रमुख हैं। केन्या की कैपिटल है नैरोबी और यहाँ की करेंसी है केन्यन शिलिंग। फ्रेंड्स दो ऑर्गेनाइजेशन याद रखना जिनके हेडक्वार्टर्स नैरोबी में है, United Nations Environment Programme UNEP और United Nations Human Settlements Programme यानी यूएन हैबिटेट। इन दोनों ही ऑर्गेनाइजेशन के जो हेडक्वार्टर्स हैं वो नैरोबी में हैं। Who among the following scientist was honored with Professor A N Bhaduri Memorial Lecture Award 2020? The correct answer is option D. तो सुशांता कार, इनको professor A N Bhaduri memorial lecture award 2020 से सम्मानित किया गया है और ये सम्मान इन्हें दिया गया है सोसाइटी ऑफ बायोलॉजिकल केमिस्ट द्वारा। फ्रेंड्स इसी तरह के अगर हम अवार्ड की बात करें तो हाल ही में डॉक्टर सतीश मिश्रा जो कि साइंटिस्ट हैं, इन्हें डॉक्टर तुलसीदास चुग अवार्ड 2020 मिला है। तो ये दोनों ही अवार्ड आप याद रखना। Which state will set up the Indo-Israeli Center of Excellence for Vegetables Protected Cultivation? The correct answer is option B. तो असम राज्य Indo Israel Centre of Excellence for Vegetable Protected Cultivation इसको सेटअप करेगा। और फ्रेंड्स इजराइल के जो एम्बेसडर हैं भारत में वे हैं रॉन मालका, जो कि इस इवेंट में शामिल रहे जब यहाँ के चीफ मिनिस्टर सर्बानंदा सोनोवाल ने इसकी फाउंडेशन रखी। और आसाम के गवर्नर हैं जगदीश मुखी और आसाम की कैपिटल है Dispur.
और फ्रेंड्स, अगर हम आसाम से जुड़े करंट अफेयर्स की बात करें तो आसाम गवर्नमेंट ने स्वयं स्कीम इसको रीलॉन्च किया है और ये एक सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्कीम है। स्वयं का मतलब है स्वामी विवेकानंदा आसाम यूथ एम्पावरमेंट। साथ ही आसाम ने अरुणोदय स्कीम को लॉन्च किया है फॉर विमेंस फाइनेंशियल एम्पावरमेंट। साथ ही असम गवर्नमेंट ने अरुंधति गोल्ड स्कीम लॉन्च की थी फॉर न्यूली मैरिड ब्राइड्स। अगर हम आसाम की बात करें तो ये भूटान, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, वेस्ट बंगाल एंड बांग्लादेश से अपना लैंड बॉर्डर शेयर करता है। आगे बढ़ते हैं। Ahmet Mesut Yilmaz, who passed away recently, was the former Prime Minister of which country? The correct answer is option A. तो अहमद मेसूत यिलमाज, जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये टर्की के पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं और तीन बार ये टर्की के प्रधानमंत्री के रूप में कार्य कर चुके हैं। और अगर हाल ही की बात करें तो टर्की के प्रेसिडेंट हैं रेसेप तैयब अर्दोआन। टर्की की कैपिटल है अंकारा और यहाँ की करेंसी है लीरा। फ्रेंड्स, एक शख्स आप याद रखना, मुस्तफ़ा केमाल अतातुर्क, इनको founding father of the Republic of Turkey कहा जाता है और ये टर्की के फर्स्ट प्रेसिडेंट के रूप में इन्होंने कार्य किया था 1923 से 1938 के बीच में और टर्की को मॉडर्नाइज करने में इनका सबसे बड़ा हाथ है, तो ये आप याद रखना। फ्रेंड्स, टर्की आजकल काफ़ी चर्चा में है, चाहे वो कश्मीर के मुद्दे पर कोई बयान देने की बात हो या फिर अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच जो भी संघर्ष चल रहा है इसमें हस्तक्षेप करने की बात हो, चाहे जो फ्रांस के प्रोडक्ट्स हैं उनको बॉयकॉट करने की कॉल हो, तो इसमें टर्की कहीं ना कहीं न्यूज़ में बना हुआ है। तो अगर आप किसी बड़े एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, पीसीएस या फिर सिविल सर्विसेज, तो यहाँ से एक क्वेश्चन बन सकता है, तो आप इस बात को ध्यान में रखें। तो क्वेश्चन किस तरह से बन सकता है, आपको चार कंट्रीज दी जा सकती हैं और पूछा जा सकता है कि टर्की की बाउंड्री इन चार कंट्रीज में से किससे टच नहीं करती है या किससे शेयर नहीं करती है। तो इस मैप से देखते हैं, ग्रीस, बुल्गारिया और Georgia, Armenia, Azerbaijan, Iran, Iraq और सीरिया, इन सभी कंट्रीज से टर्की अपनी लैंड बॉर्डर शेयर करता है। Ministry of Information and Broadcasting constituted a committee to review guidelines on television rating agencies in India. Who will head this committee? The correct answer is option C. तो सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने भारत में टेलीविजन रेटिंग एजेंसियों के दिशा निर्देश की समीक्षा के लिए एक समिति का गठन किया है और इस समिति के प्रमुख होंगे प्रसार भारती के सीईओ शशि एस वेमपति।
फ्रेंड्स, टीआरपी का मतलब होता है टेलीविजन रेटिंग पॉइंट्स। ये दर्शाता है कि कितने प्रतिशत व्यूअर्स ने किसी एक स्पेसिफिक प्रोग्राम को देखा है। जब किसी शो को ज़्यादा देखा जाता है तो उसकी टीआरपी ऑब्वियसली है कि बढ़ती है। बार्क यानी ब्रॉडकास्ट ऑडियंस रिसर्च काउंसिल कुछ सिलेक्टेड घरों के टीवी सेट्स पर पीपल मीटर डिवाइस इंस्टॉल करती है, जिससे कि किसी भी हाउस होल्ड द्वारा देखे गए प्रोग्राम के आंकड़े मिल जाते हैं और टीआरपी कैलकुलेट कर ली जाती है। Who inaugurated the thirteenth Urban Mobility India Conference 2020? The correct answer is option D. तो तेरहवें अर्बन मोबिलिटी इंडिया सम्मेलन 2020 इसका उद्घाटन किया है हरदीप सिंह पुरी ने। फ्रेंड्स, हरदीप सिंह पुरी के पास दो मिनिस्ट्रीज हैं, Ministry of Housing and Urban Affairs और मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन। ठीक है, तो ये दोनों मिनिस्ट्री इनके पास हैं। और जो ये अर्बन मोबिलिटी इंडिया कॉन्फ्रेंस हुई है इसका थीम रहा है emerging trends in urban mobility. Friends, अगर मैं आपको एक एक्स्ट्रा नॉलेज दूं, हालांकि ये पेपर में नहीं पूछी जाएगी, पर फिर भी आप ध्यान रखना, जो हरदीप सिंह पुरी हैं ये यूनाइटेड नेशन में भारत के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव के रूप में कार्य कर चुके हैं 2009 से 2013 तक। तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सन है इस मिनिस्ट्री में। Which ministry launched the SERB Power schemes for women scientists, researchers in science and engineering? The correct answer is option C. तो Ministry of Science and Technology ने महिला वैज्ञानिकों, विज्ञान और इंजीनियरिंग में शोधकर्ताओं के लिए SERB पावर योजना की शुरुआत की है। और फ्रेंड्स, इसके तहत जो SERB, फ्रेंड्स पहले तो ये जान लेते हैं SERB का मतलब क्या है। SERB का मतलब है science and engineering research board, जो कि department of science and technology के अंडर कार्य करता है। अब देखिए SERB पावर फेलोशिप, इसके अंतर्गत पर्सनल फेलोशिप दी जाएगी पंद्रह हज़ार फिफ्टीन थाउजेंड पर मंथ की, और रिसर्च ग्रांट दिया जाएगा रुपीज़ टेन लाख पर एनम का, किन्हें? वुमेन रिसर्चर्स को, और ये तीन साल के लिए एप्लीकेबल रहेगा। Who authored the book titled The Economics of Small Things? The correct answer is option D. तो The Economics of Small Things इस पुस्तक को लिखा है सुदीप्ता सारंगी ने। और फ्रेंड्स, इसी की तरह की एक पुस्तक और है the God of Small Things, ये कई बार एग्जाम से पूछी जा चुकी है और इसकी राइटर है अरुंधति रॉय। ये एक नॉवल है, ठीक है, तो ये याद रखना, अरुंधति रॉय ने लिखा है the God of Small Things. Bhaskaracharya National Institute for Space Applications and Geo Informatics is an autonomous scientific society under which ministry?
The correct answer is option D. तो Bhaskaracharya National Institute for Space Applications and Geo Informatics ये एक ऑटोनॉमस साइंटिफिक सोसाइटी है under Ministry of Electronics and Information Technology. ये क्वेश्चन फ्रेंड्स मैंने इसलिए लिया है क्योंकि हाल ही में प्रसार भारती ने Bhaskaracharya National Institute for Space Applications and Geo Informatics इसके साथ एक M U, M O U sign किया है, जिसके अंतर्गत इक्यावन D T H educational TV channels Doordarshan के को ब्रांडेड चैनल के रूप में दूरदर्शन के सभी मुफ्त डिश दर्शकों के लिए उपलब्ध होंगे। Who won the 2020 Emilia Romagna Grand Prix? The correct answer is option C. तो 2020 एमिलिया रोमाग्ना ग्रैंड प्री ये जीता है लुइस हैमिल्टन ने। फ्रेंड्स लुइस हैमिल्टन ब्रिटेन से हैं और ये मर्सिडीज के लिए रेसिंग करते हैं। साथ ही मैक्स वर्स्टेपन ये बेल्जियम के हैं जो कि रेड बुल के लिए रेसिंग करते हैं, और वाल्टेरी बोटस ये फिनलैंड के हैं जो कि मर्सिडीज के लिए रेसिंग करते हैं। फ्रेंड्स SSC में एक बार ये क्वेश्चन पूछा गया था कि सिल्वर स्टोन सर्किट ये किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, या फिर इस तरह से पूछा गया था कि किस कंट्री में है। तो दोनों में से एक, एक टाइप पूछा गया था, वो मेरे को याद नहीं आ रहा है लेकिन पूछा गया था। तो इसका आंसर होगा मोटर रेसिंग का सर्किट है ये। ठीक है, तो क्वेश्चन किसी भी तरह से बन सकता है कि silver stone motor racing circuit किस कंट्री में है, तो आंसर होगा इंग्लैंड। या ये पूछा जा सकता है कि सिल्वर स्टोन सर्किट ये किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, तो आंसर होगा motor racing. The Indian Oil has partnered with which company to transform its customer experience using digital tools? The correct answer is option A. तो इंडियन ऑयल ने आईबीएम यानी इंटरनेशनल बिजनेस मशीन्स कॉरपोरेशन इसके साथ साझेदारी की है, जिसके तहत ये अपने ग्राहकों को एक डिजिटल अनुभव प्रदान कर सकेगी। और आईबीएम ने इसके लिए Indian Oil one mobile app भी बनाई है। फ्रेंड्स आईबीएम इसका हेडक्वार्टर्स न्यूयॉर्क में है और इसके सीईओ हैं Arvind Krishna. Recently which country opened the 129 year old Moto tunnel for tourist? The correct answer is option D. तो हाल ही में पाकिस्तान ने पर्यटकों के लिए एक सौ उनतीस वर्ष पुरानी मोटो टनल को खोल दिया है। यह है वो टनल जो कि पाकिस्तान के अधिकारियों को अचानक से दिखी और मिट्टी के ढेर और घास से ये ढकी हुई थी। उसके बाद इसे रिस्टोर किया गया और अब टूरिस्ट के लिए खोल दिया गया है। और इस टनल के टॉप पर जो साल मेंशन है वो है 1891। पाकिस्तान के पीएम है इमरान खान, प्रेसिडेंट है आरिफ अलवी और कैपिटल है इस्लामाबाद। यहाँ की करेंसी है पाकिस्तानी रूपी। आगे बढ़ते हैं। India hosted high level joint task force on investment with which of the following countries?
The correct answer is option A. तो भारत ने संयुक्त अरब अमीरात के साथ मिलकर निवेश पर उच्च स्तरीय संयुक्त कार्यबल इसकी मेजबानी की है और भारत की ओर से मेजबानी की है पीयूष गोयल ने। फ्रेंड्स, पीयूष गोयल के पास तीन मिनिस्ट्रीज हैं, ministry of railways, ministry of commerce and industry और ministry of consumer affairs and public distribution. तो जो ये ministry of consumer affairs and public distribution है, ये पहले रामविलास पासवान जी के पास थी, लेकिन हाल ही में उनका निधन हो गया है, तो ये मिनिस्ट्री अब पीयूष गोयल को दे दी गई है। और जो ये ज्वाइंट टास्क फोर्स है, ये 2012 में गठित की गई थी। अगर हम फ्रेंड्स यूएई से जुड़े करंट अफेयर्स की बात करें तो यूएई थर्ड अरब नेशन बन गया है जिसने इसराइल के साथ अपने संबंध नॉर्मल किए हैं। इससे पहले इजिप्ट और जॉर्डन ऐसा कर चुके हैं। साथ ही यूएई मार्स पर अपना मिशन लॉन्च करने वाला पहला अरब देश बन गया है और इस मिशन का नाम है अल अमल या फिर होप, और फरवरी 2021 तक ये पहुंचेगा मार्स पर और जापान के तनेगाशिमा स्पेस सेंटर से इसको लॉन्च किया गया था। और फ्रेंड्स, अगर यूएई की हम बात करें तो इसकी कैपिटल है अबू धाबी, करेंसी है दिरहम और प्रेसिडेंट हैं आगे खलीफा बिन जायद अल Nahyan. Panna Biosphere Reserve has been declared a UNESCO Biosphere Reserve. In which state is this biosphere reserve located? The correct answer is option D. तो पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व को यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया है और ये बायोस्फीयर रिजर्व जो है मध्य प्रदेश में है और इसी के अंदर टाइगर रिजर्व भी है। तो पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व को ही टाइगर रिजर्व का स्टेटस दिया गया है। तो मध्य प्रदेश में ये तीसरा ऐसा बायोस्फीयर रिजर्व है जिसको यूनेस्को के मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम में शामिल किया गया है। इससे पहले पचमढ़ी और अमरकंटक को भी इस लिस्ट में शामिल किया गया है। फ्रेंड्स, पन्ना जो है यहाँ पर एक टाउन है मध्य प्रदेश में और यहीं पर खजुराहो टेम्पल्स भी हैं। फ्रेंड्स, इसमें एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आप और याद रखना, तो जो ये यूनेस्को का मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम है तो इसमें अब भारत की ओर से 12 बायोस्फीयर रिजर्व ऐड कर दिए गए हैं। ये है उनकी लिस्ट, इसमें ये 11 की लिस्ट है, इसमें आप बारहवां भी ऐड कर देना पन्ना। लेकिन फ्रेंड्स, जो भारत के बायोस्फीयर रिजर्व हैं टोटल वे हैं 18, तो आप इनमें कंफ्यूज मत होना। 12 तो हैं यूनेस्को ने जो ऐड किए हुए हैं और भारत में टोटल है 18। आगे बढ़ते हैं। China is building the world's highest altitude cloud computing data center in which region? The correct answer is option A. तो चीन तिब्बत में दुनिया के सबसे अधिक ऊंचाई वाले क्लाउड कंप्यूटिंग डेटा सेंटर का निर्माण कर रहा है। फ्रेंड्स, तिब्बत को शीजांग कहते हैं और जो माउंट एवरेस्ट है वो नेपाल और तिब्बत यानी शीजोंग इनके बॉर्डर पर लाई करती है। ठीक है, ये याद, आप याद रखना, तिब्बत को रूफ ऑफ द वर्ल्ड भी कहते हैं। और जो ये डेटा, जो ये क्लाउड कंप्यूटिंग डेटा सेंटर बनेगा, तो क्योंकि क्वेश्चन में बात की गई है वर्ल्ड हाईएस्ट एल्टीट्यूड, तो याद रखना इसकी ऊंचाई रहेगी 3656 मीटर्स। अब जानते हैं क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होती है। तो फ्रेंड्स, क्लाउड कंप्यूटिंग का मतलब होता है जो इंटरनेट बेस्ड सर्विसेज और कंप्यूटर एप्लीकेशन है, इनका इस्तेमाल करके विभिन्न प्रकार के हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर, ठीक है, इन सभी का इस्तेमाल करके इंटरनेट बेस्ड जो सर्विसेज हैं उनको प्रोवाइड कराना एंड यूजर तक। ठीक है, अगर आप इससे भी सिंपल भाषा में कहें तो इंटरनेट या नेटवर्क पर सर्विसेज डिलीवर करने के लिए हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का उपयोग करना क्लाउड कंप्यूटिंग कहलाता है। आगे बढ़ते हैं। In which city did Chief Justice of India Sharad Arvind Bobde inaugurate India's first ever e-resource center Nyay Kaushal? The correct answer is option D. तो भारत के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश शरद अरविंद बोबड़े ने नागपुर में भारत के पहले ई संसाधन केंद्र न्याय कौशल का उद्घाटन किया है। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने फोर्टी सेवन्थ इसलिए लिखा है ताकि आपको याद रहे कि ये सैंतालीसवें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं। तो कई बार एग्जाम में पूछा जाता है इस तरह का क्वेश्चन, तो ये आप फैक्ट याद रखना। अच्छा, जो ये न्याय कौशल लिखा है तो अब इसकी सहायता से जो है जो भी केस है उनको ई फाइल किया जा सकेगा सुप्रीम कोर्ट में और किसी भी हाई कोर्ट में या फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में। फ्रेंड्स, नागपुर से अगर जुड़े हम एक फैक्ट देखें तो नागपुर को टाइगर कैपिटल ऑफ इंडिया कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। Which state has recently passed an order for 100% exemption of motor vehicle tax for battery operated vehicles? The correct answer is option C. तो हाल ही में तमिलनाडु ने बैटरी चालित वाहनों के लिए मोटर वाहन कर में 100% की छूट देने का आदेश पारित किया है और ये जो छूट रहेगी ये रहेगी 31 दिसंबर 2022 तक। इससे पहले दिल्ली और तेलंगाना भी इस तरह की छूट देने की घोषणा कर चुके हैं। और फ्रेंड्स, तमिलनाडु के सीएम है ई के पलानीस्वामी, गवर्नर है यहाँ के बनवारी लाल पुरोहित और कैपिटल है Chennai. Which of the following will be the sponsors of the new kit of the Indian cricket team? The correct answer is option A. तो MPL यानी मोबाइल प्रीमियर लीग, तो ये अब जो भारतीय क्रिकेट टीम की नई किट है इसका स्पॉन्सर होगा और ये डील साइन की गई है 3 साल के लिए और इस डील की जो लागत है वो है rupees one twenty crore. Which state recently launched Accelerator for Electronics Technologies ACE to provide a boost to the startups?
The correct answer is option A. तो हाल ही में केरल राज्य ने स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए एक्सेलरेटर फॉर इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्नोलॉजीज इसको लॉन्च किया है। और फ्रेंड्स एक बात इसमें आप याद रखना, जो, जो ये एक्सेलरेटर है तो इसको लॉन्च किया है केरला स्टार्टअप मिशन KSUM और centre for development of advance computing यानी सीडैक ने। तो फ्रेंड जो ये सीडैक है ये ministry of electronics and IT इसके अंदर काम करती है। तो ये आप याद रखना, काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है CDAC. Who became the first player in the world to score 1000 sixes in T20 cricket? The correct answer is option C. तो टी ट्वेंटी क्रिकेट में 1000 छक्के लगाने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी बने हैं जमैका के क्रिस गेल, और ये कारनामा इन्होंने किया है राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ खेलते हुए। Satish Prasad Singh, who recently died of COVID-19, was the shortest serving chief minister of which state? The correct answer is option A. तो सतीश प्रता-, प्रसाद सिंह, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, ये बिहार राज्य के सबसे कम कार्यकाल वाले मुख्यमंत्री थे। ये केवल 5 दिन के लिए बिहार के सीएम बने थे 1968 में, 1968 में। और बिहार की अगर बात करें तो यहाँ के सीएम है नीतीश कुमार, गवर्नर है फागू चौहान और कैपिटल है पटना। फ्रेंड्स बिहार के अब पेपर कई सारे एग्जाम्स आने, अभी आने वाले हैं आगे, क्योंकि कई फॉर्म्स निकले थे, तो बिहार से रिलेटेड ये जानकारी आप याद रखना। बिहार जो है वो उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल, झारखंड, इसके साथ साथ नेपाल के साथ अपनी बॉर्डर शेयर करता है। तो बॉर्डर्स कई एग्जाम्स में पूछे जाते हैं जब भी आप किसी स्पेसिफिक स्टेट का एग्जाम देने जाते हैं। और अगर बिहार की हम बात करें तो पॉपुलेशन वाइज ये थर्ड लार्जेस्ट स्टेट है और area wise twelfth largest state है इंडिया का। The NSDC has partnered with which company to impart digital skills to more than 1 lakh undeserved, undeserved women in India? ये अनडिजर्व नहीं है, ये अंडरसर्व्ड है। फिर से मैं क्वेश्चन आपके लिए पढ़ देता हूं। The NSDC has partnered with which company to impart digital skills to more than 1 lakh underserved women in India? The correct answer is option C. तो NSDC ने माइक्रोसॉफ्ट के साथ भारत में 1 लाख से अधिक महिलाओं को डिजिटल कौशल प्रदान करने के लिए साझेदारी की है। तो NSDC का मतलब होता है national skill development corporation. Recently, the Union Health Minister inaugurated the portable transit hospital structure in which state?
The correct answer is option C. तो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने तमिलनाडु में राष्ट्रीय आपदा राहत बल फोर बी एन स्टेशन अरक्कम में वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए पोर्टेबल ट्रांजिट हॉस्पिटल स्ट्रक्चर का उद्घाटन किया है। फ्रेंड्स, ये स्ट्रक्चर बहुत कम समय में तैयार हो सकता है और काफ़ी हल्का है और इसे आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जा सकता है। और फ्रेंड्स, तमिलनाडु के सीएम है ई के पलनीस्वामी और गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित और कैपिटल है तमिलनाडु की चेन्नई। अगर हम हाल ही के तमिलनाडु से जुड़े करंट अफेयर्स की बात करें तो तमिलनाडु सरकार ने बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल्स पर 100% मोटर व्हीकल टैक्स में छूट दी है। साथ ही तमिलनाडु की एम वीरलक्ष्मी ये भारत की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर बनी है। और तमिलनाडु गवर्नमेंट ने स्मार्ट ब्लैक बोर्ड स्कीम इसको इम्प्लीमेंट करना शुरू किया है। आगे बढ़ते हैं। Which bank launched India's first comprehensive banking program Mine for millennials? The correct answer is option B. तो फ्रेंड्स, आईसीआईसीआई बैंक ने 18 वर्ष से 35 वर्ष की उम्र के युवा कस्टमर्स के लिए भारत के पहले व्यापक बैंकिंग कार्यक्रम की शुरुआत की है और इसे नाम दिया गया है माइन। इसमें युवा customers credit card, debit card, instant loan, overdraft जैसी फैसिलिटीज पा सकेंगे। और फ्रेंड्स, आईसीआईसीआई बैंक के जो सीईओ हैं वो हैं संदीप बख्शी, हेडक्वार्टर्स है मुंबई में और इसकी टैगलाइन है हम है ना ख्याल आपका। और अगर हम आईसीआईसीआई बैंक से जुड़े हुए करंट अफेयर्स की बात करें तो आईसीआईसीआई बैंक ने एक unique self service delivery facility launch की है अपनी कस्टमर्स के लिए, जिसका नाम है आई बॉक्स। साथ ही इस बैंक ने इंडिया का मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव प्रोग्राम लॉन्च किया है स्टार्टअप्स के लिए, जिसका नाम है आई स्टार्टअप 2.0। और बैंक ने एक वर्चुअल प्रॉपर्टी एग्जीबिशन भी लॉन्च किया था, होम उत्सव। और फ्रेंड्स, आईसीआईसीआई बैंक ने इंस्टा फ्लेक्सी कैश इस सर्विस को भी लॉन्च किया है। तो आईसीआईसीआई बैंक ने अपने सैलरी अकाउंट कस्टमर्स के लिए इस फैसिलिटी को लॉन्च किया है, जहां पर वे जो भी कस्टमर्स हैं वो लाइन ऑफ क्रेडिट और या फिर ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी इनको अवेल कर सकते हैं। With which country did USA conduct a joint naval exercise Caret? The correct answer is option D. तो बांग्लादेश के साथ संयुक्त राज्य अमेरिका ने संयुक्त नौसेना अभ्यास कैरेट का आयोजन किया है। तो कैरेट का मतलब है cooperation afloat readiness and training. और फ्रेंड्स, बांग्लादेश की पीएम है शेख हसीना, प्रेसिडेंट है अब्दुल हमीद, कैपिटल है ढाका और करेंसी है बांग्लादेशी टका। जो इंडियन स्टेट्स बांग्लादेश के साथ अपनी बॉर्डर शेयर करते हैं वे इस प्रकार हैं: आसाम, मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा एंड वेस्ट बंगाल।
Which company signed fourteen, uh, four hundred crore rupees Project Parivartan contract with Hindustan Aeronautics Limited? The correct answer is option C. तो टेक महिंद्रा ने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के साथ 400 करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट परिवर्तन अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं। और फ्रेंड्स, टेक महिंद्रा का हेडक्वार्टर्स है पुणे में और इसके सीईओ हैं सीपी गुरनानी। तो प्रोजेक्ट परिवर्तन ये हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा शुरू किया गया एक बिजनेस ट्रांसफॉर्मेशन प्रोग्राम है, जिसमें टेक महिंद्रा 9 साल के लिए 400 करोड़ रुपए के अनुबंध के अंतर्गत इस प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट करेगा। आगे बढ़ते हैं। Which state launched India's first solar powered miniature train? The correct answer is option A. तो भारत की पहली सौर ऊर्जा संचालित लघु रेलगाड़ी केरल राज्य ने शुरू की है और ये शुरू की गई है वैली टूरिस्ट विलेज में, जो कि तिरुवनंतपुरम में है। और केरल के सीएम है, अ, पि-, पिनराई विजयन और यहाँ की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम और केरल के गवर्नर हैं Arif Mohammad Khan. Which bank became the first corporate partner of edX from India to offer massive open online courses? The correct answer is option A. तो मैसिव ओपन ऑनलाइन पाठ्यक्रम की पेशकश करने वाला भारत का State Bank of India edX का पहला कॉर्पोरेट भागीदार बन गया है। फ्रेंड, जो एडेक्स है ये एक American massive open online course provider company है और इसके सीईओ हैं अनंत अग्रवाल और को सीईओ हैं एडम मेड्रोस। एसबीआई के चेयरमैन हैं दिनेश कुमार खारा और एसबीआई का हेडक्वार्टर्स है मुंबई में। और फ्रेंड्स, इस प्रोग्राम के तहत या फिर इस, अ, भागीदारी के तहत जो एसबीआई है वो यहाँ पर 3 कोर्सेज, अ, शुरू करेगा। Unleashing creativity at the workplace, relationship marketing strategy for financial services and conflict resolution. Paul Zachariah has been selected for Ezhuthachan Puraskaram 2020. This honor is given by which state government? The correct answer is option A. तो पॉल जाचरिया को एजुथचन पुरस्कारम 2020 के लिए चुना गया है। तो ये सम्मान जो है केरल सरकार द्वारा दिया जाता है। ये केरल सरकार का हाईएस्ट लिटरेरी ऑनर है, यानी साहित्यिक सम्मान है। और फ्रेंड, जो इस पुरस्कार में जो नाम है एजुथचन, तो इन्हें फादर ऑफ मलयालम लैंग्वेज कहा जाता है। और इसमें जो प्राइस है, कैश प्राइस है, वो है 5 लाख रुपीस का।
और फ्रेंड्स, केरल से जुड़े करंट अफेयर्स की बात करें तो केरल ने हाल ही में एक्सीलेटर फॉर इलेक्ट्रॉनिक्स स्टार्टअप इसको लॉन्च किया है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए एग्जाम के लिए बन सकता है कि किस स्टेट ने एक्सीलेटर फॉर इलेक्ट्रॉनिक्स स्टार्टअप्स इसको लॉन्च किया है, तो आंसर होगा केरल। साथ ही पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स ये एक लिस्ट जारी करता है बेस्ट गवर्न्ड स्टेट्स की, तो इसमें जो बिगर स्टेट्स हैं उनमें केरल ने टॉप किया है और उत्तर प्रदेश इसमें सबसे बॉटम पर रहा है। साथ ही नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस यानी एनएसओ इसने लिटरेसी रेट की लिस्ट जारी की थी, तो इसमें केरल सबसे नंबर वन पर है और आंध्र प्रदेश इसमें सबसे बॉटम पर है। तो ये सभी आप फैक्ट्स याद रखना। Aegon Life Insurance has announced the launch of Life Plus 36 Critical Illness Insurance on which platform? The correct answer is option B. तो Aegon Life Insurance ने फ्लिपकार्ट पर Life Plus 36 Critical Illness Insurance इस इस इंश्योरेंस प्रोग्राम को शुरू किया है। और फ्रेंड्स, इसमें जो स्टार्टिंग प्रीमियर है, प्रीमियम है वो है एक सौ तिरपन रुपये का और जो लाइफ कवर दे रहे हैं ये वो एक लाख रुपए तक का है। और फ्रेंड्स, जो ये एगॉन लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है इसका हेडक्वार्टर्स है मुंबई में। Recently Fuvahmulah and Addu Atoll were included to UNESCO's World Network of Biosphere Reserves. In which country are these located? The correct answer is option B. तो हाल ही में फुहमुला और अडू अटोल को यूनेस्को के विश्व नेटवर्क ऑफ बायोस्फीयर रिजर्व में शामिल किया गया है। तो ये दो दोनों ही जो बायोस्फीयर हैं ये मालदीव्स में है। मालदीव्स की कैपिटल है माले। यहाँ के प्रेसिडेंट हैं इब्राहिम मोहम्मद सोली और करेंसी है रुफिया। और फ्रेंड्स, इन दोनों के साथ साथ भारत के पन्ना को भी इस UNESCO World Network of Biosphere Reserve में शामिल किया गया है। ये हमने अपने प्रीवियस करंट अफेयर सेशन में डिटेल में मैंने आपको काफ़ी इसमें फैक्ट्स भी बताए थे, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। In a poll conducted by Asia Money, which bank has been voted most outstanding company financial sector in India? The correct answer is option C. तो एशिया मनी के एक सर्वेक्षण के अनुसार HDFC bank को भारत में most outstanding company financial sector चुना गया है। HDFC bank का हेडक्वार्टर्स है मुंबई में और इसके सीईओ हैं शशिधर जगदीशन। इनकी अपॉइंटमेंट हाल ही में हुई है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है ये।
Legendary violinist T N Krishnan, who recently passed away, was the recipient of which honour? The correct answer is option D. तो जो ये महान वायलिन वादक रहे हैं टी एन कृष्णन, इनका हाल ही में निधन हो गया है और इनको पद्मश्री, पद्म भूषण और संगीत कलानिधि, इन तीनों ही सम्मान से इनको सम्मानित किया जा चुका था। और साथ में आप सभी current affairs funda को Telegram पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो की स्पीड काफ़ी स्लो लगती है तो वहाँ पर ऑप्शन होता है यूट्यूब पर, आप वहाँ से प्ले स्पीड इसकी बढ़ा सकते हैं। और दोस्तों, यहाँ पर करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड Telegram पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके फ्रेंड्स ये जरूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.